हेलो वीवर्स कैसे आप सर्ट विल्कम टू हूरम कुकिंग आज मैं बना रही हूँ वाइट चिकन बिर्यानी वाइट चिकन बिर्यानी बनाना बहुत ही आसान है और बहुत ही मज़िदार बन करके तयार होता है और बहुत ही लाइट बनता है कम मसाले में बन करके रेडी होता इधर मैंने चिकन को अच्छे से साफ कर लिया है तो मैंने एक किलो चिकन लिया है इधर मैंने कुछ गर्म मसाले लिये हैं हरी मिर्च है खड़े गर्म मसाले हैं दालचिनी बड़ी लाइची लॉंग छोटी लाइची और काली मिर्च का पॉडर इधर मैंने अमूल फ्रिस क्र तो नेंबू अधा जाएगा हैं बाखी की मसाले में एड़ करती जाओं denn here बताती जाओं मैंने कल पहले ले लिया है इस अमल क्रीब की इसमें एड़ करेंगे दही डई को अच्छे से फेट लेना है उसकी बाद इसमें डाल देंगे खड़े गर्म मसाली जाहितरी को तोड़ करके डाल देंगे अधर क्लेसं का पेस्ट दो चम्मज डालेंगे उसकी बाद इसमें डालेंगे मायोनीस तीन चम्मच एड़ करदेंगे हर इमिच को मैंने मोटा मोटा सा पीस लिया था वो भी एड़ करदेंगे इसमें डाल देंगे गर्ममसाला अधा चम्मच छोटी लाइची का पॉडर आधा चमच जीरा आधा चमच पुदीना कोतमीर भी डाल देंगे थोड़ा गार्निस के लिए बचा लेंगे बाकी का डाल देंगे आधा नीमू डालेंगे इसके बाद इसमें धनिया और नमक भी जाएगा इधर मैंने प्यास को फ्राई कर लिया था ये चार से पांच बड़े साइस की प्यास थे वो मैंने इसे पतले स्लाइस में कट करके फ्राई कर लिया है थोड़े से गार्निस के लिए बचाओंगी बागी की सारे एट कर दूँगी इसमें अच्छे से मिक्स कर देंगे इधर मैंने चावल लिया है एक किलो चावल को मैंने भीवो दिया था पहले मैं चावल बाइल कर लेते हैं चावल में मैंने डाला देजपत्ता, गालचिनी, फूल, हरी मेर्च, पुदीना, कोतमीर, नमग डाल करके इसे बॉयलाने का वेट करेंगे चावल को 80-90% गला लेना है बाद में इसमेट कर देंगे, रोस वाटर अभी दर मैंने टोप में थोड़ा सा तेल ले लिया है दो चमत की करीब इसमें सारा चिकन को एट कर देंगे इसे 5-10 मिनट के लिए पका लेंगे पानी बॉयल हो चुका है इसमें चावल एट कर देंगे बीच बीच में चिकन को चेक करते रहेंगे चावल चिक कर लेते हैं तो चावल हो चुका है ये इसमें दो किनकी चावल बजता है पकने के लिए तो तभी हम चावल का पानी निकाल देंगे सारा यानि इसे निधार लेंगे इदर चिकन भी रेडियो हो चुका है ये देखिए चिकन हलका गल गया है गैस बंद कर देंगे अब पिर्यानी की लेयर लगाएंगे इदर मैंने वही टोप लिया है जिसमें मैंने चावल को बल किया था मैंने दो चमज तेल एड़ कर दिया है जिसमें ये वही तेल है जिसमें मैंने प्यास को फ्राई किया था दो चमज तेल एड़ करेंगे फिचावल एड़ करेंगे उसके बाद इसमें एड़ करेंगे पुदीना कोदमीर प्यास अब अच्छे से चारो तरफ चिकन भी एड़ कर देंगे दो से तीन लेयर लगा लेंगे इसी तरीके से चुक्त वाइड बिठय बेरियम की वाइड बिरियनी बहुत कम मसाने में बन करकी त्यार होती है अब और बहुत मज़िदार होती है आप भी ड्राई कर देगा आप चिकन को बिना पकाए भी लेयर लगा सकते हैं इस तरीके से लेयर लगा दें और इसे फुल आँच पे पांच मिन्ट के लिए रख दें उसके बाद आँचे लिए आपकेशन इसे बाद आँचे लिए इसे बाद आँचे लिए रख दें आँचे मिन्ट काए परस अडाला को थे पुदी ना करेस जाल करेंसे 15 मिट के लिए इसे दम पे छोड़ देंगे तो आएए चेक करते हैं 15 से 20 मिट के बाद मैंने इसे चेक किया है तो यह अच्छे से पक चुका है यह देखे रेडी हो गया है वो सब्सक्राइब करें वीडियो देखने के लिए थैंक यू अजो छ देखे बाद मैंने वीडियो धब करेंगे